शांति। आज 9 दिसंबर 2021 हम सुनेंगे प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे, बाप आए हैं तुम्हें राजयोग सिखलाने। बाप के सिवाय कोई भी देहधारी तुम्हें राजयोग सिखला नहीं सकता। ये बहुत बड़ा हम राजयोगियों के लिए जो शूद्रों से ब्राह्मण बने हुए हैं, इस समय हम सब के लिए बहुत बड़ा एक बड़ा सिद्धांत है। तो अगर हमारा मन में कोई गलत बिलीफ हो, गलत बिलीफ को हटा करके ये राइट बिलीफ को हमें बिठा देना चाहिए, तब हमें काफ़ी मदद मिलेगा। आज का प्रश्न है, तीव्र भक्ति करने से कौन सी प्राप्ति होती है, कौन सी नहीं? उत्तर, कोई तीव्र भक्ति करते हैं तो दीदार हो जाता, बाकी सदगति तो किसी की होती नहीं, वापस कोई भी जाता नहीं, बाप के बिना वापस कोई भी ले नहीं जा सकता। तुम इस बने बनाए ड्रामा को जानते हो, तुम्हें आत्मा का यथार्थ ज्ञान है, आत्मा ही स्वर्गवासी और नरकवासी बनती है। ये भी भक्ति करने का प्राप्ति और कौन सा होता कौन सा नहीं होता, बाबा उत्तर में बताया। om shanti. रूहानी बच्चों प्रति रूहानी बाप ने om shanti का अर्थ भी समझाया। ओम को अहम अर्थात मैं भी कहा जाता है। ओम अर्थात मैं, मैं आत्मा, मेरा शरीर दो चीज है। ओम मना अ उ म, ये तीन अक्षर से बना हुआ तो जो शब्द है इसमें दो चीज है, मैं और मेरा शरीर। तो ये आत्मा ने कहा om shanti अर्थात शांति मेरा सधर्म है। डीप फील हमें करना चाहिए। आत्मा का निवास स्थान है शांति धाम अथवा परम धाम, तो वो है निराकारी दुनिया, हमारी परमानेंट एड्रेस, हमारी रूहानी दुनिया। तो सेकंड में हमारा बुद्धि चली जाना चाहिए। यह है साकारी मनुष्य की दुनिया। पृथ्वी पांच तत्व का है, मनुष्य में आत्मा है और यह शरीर पांच तत्व का बना हुआ है। दो चीजों से ये शरीर चलता है। आत्मा अविनाशी है, कब वो मरती नहीं है। आत्मा अजर अमर अविनाशी। अब आत्मा का बाप कौन है? शरीर का बाप तो हर एक का अलग अलग होता है, बाकी सभी आत्माओं का बाप एक ही तो है, परमपिता परमात्मा। उसकी असली नाम है शिव। बाबा ने आकर के अभी बताते हैं। पहले पहले कहते हैं कोई भी पूजा पाठ करे, पहले पहले कहते हैं शिव परमात्माय नमो, फिर कहेंगे ब्रह्मा देवताय नमो, विष्णु देवताय नमो। तो दूसरों के लिए तो एक मंत्र, परमात्मा के लिए दूसरा मंत्र, ऐसा कियो। तो हमको भी अपने को झांक करके नहीं देखा। उन्हों भगवान नहीं कह सकते हैं ब्रह्मा विष्णु शंकर। सबसे उच्च है निराकार परम पिता परमात्मा, फिर है सूक्ष्म देवताएं, तो यहाँ सभी मनुष्य है। तो ये क्लियर बात समझाते हैं। बाबा ऊपर में रहते हैं, बीच में देवताएं रहते हैं और यहाँ तो हम मनुष्य हैं। अब प्रश्न उठता है, आत्मा का रूप क्या है? आत्मा को तो कोई किसी ने नहीं देखा है। तो भारत में शिव की पूजा करते हैं, शिव काशी शिव काशी कहते रहते हैं, धुन लगा रहते हैं। वो लोग लिंग बनाते हैं, कोई बड़ा बनाते कोई छोटा, लेकिन जैसे आत्मा का रूप है वैसे परमात्मा का भी रूप है। परमात्मा आकर के स्वयंभू खुद आकर के बताते हैं, तो तुम नहीं जानते हो, मैं तुम्हें बताता हूँ। परम आत्मा उसको मिलाकर परमात्मा कहते हैं। परम आत्मा तो मिलाकर के परमात्मा कहते हैं। तो ये हमारी सामने ये नया पॉइंट खड़ा होता है। उन्हों को भगवान नहीं कह सकते जितने को हम इतना दिन भगवान मानते आया। सबसे उच्च है निराकार शिव परमात्मा। तो बाबा समझाते हैं, तो ये बात को हमें अच्छा रीति समझना चाहिए। परमात्मा के लिए कोई कहते हैं वो अखंड ज्योति स्वरूप है, कोई कहते हैं ब्रह्म है, और बाप समझाते हैं जैसे तुम आत्मा बिंदी हो वैसे मेरा रूप भी बिंदी है। तो ये सूक्ष्म बात को समझ लेना। जब रुद्र पूजा करते हैं तो तुम आत्मा बिंदी हो, जब रुद्र पूजा तुम करते हो तो उसमें लिंग ही बनाते हैं। रुद्र पूजा करते हैं, यज्ञ करते हैं तो लिंग ही बनाते हैं। शिव का बड़ा लिंग, बाकी शालिग्राम के लिए छोटे छोटे बनाते हैं। तो कोई पाँच हजार, दस हजार, बीस हजार, तो ये शालिग्राम बनाते हैं। तो मनुष्य को न यथार्थ आत्मा का ज्ञान है न परमात्मा का ज्ञान है। रुद्र लिंग तो परमात्मा के लिए, तो लेकिन ये जो शालिग्राम वो कौन है? तो इतना दिन तो हमारा बुद्धि चला नहीं, तो सभी ने करते हैं तो हम भी देख देख करके करने लगा। तो वो तो मनुष्य की, मनुष्य बाकी क्या रहा, सब में पांच विकार प्रवेश है। देह अभिमान में आकर एक दो को काटते रहते हैं, विकार लगाते रहते हैं। यो विकार है ही दुख देने वाला, आदि मध्य अंत हमें दुख देते आया। कोई मर गया तो दुख हुआ, तो यो भी काटा लगा ना, दुख हुआ मना काटा लगा। कोई भी मनुष्य को न आत्मा का न परमात्मा का रियलाइजेशन है। अगर रियलाइजेशन अच्छा है तो कोई मर जाने से हमें तो कोई दुख नहीं लगना चाहिए। तो ये अपना पार्ट बजाने के लिए आए, तो ये इसका तो टाइम हुआ, वो चला गए दूसरा पार्ट बजाने के लिए।
तो इस समय सूरत मनुष्य की सीरत विकारी है, इसलिए कहा जाता रावण संप्रदाय, क्योंकि है ही रावण राज्य। बाबा समझाते हैं, है तो सभी हमारा तो संतान है, सभी आत्मा हमारा बच्चे हैं, लेकिन सीरत मनुष्य का तो सूरत मनुष्य का सीरत विकारी है, चरित्र विकारी है। तो यह कहते भी हैं हमको राम राज्य चाहिए, धुन लगाते हैं और तो बहुत चिल्लाते हैं। तो गीता में भी अक्षर है कौरव संप्रदाय, पांडव संप्रदाय और यादव संप्रदाय। अभी तुम बच्चे राजयोग सीख रहे हो ना, राजयोग श्री कृष्ण शिखला ना सके, कोई देहधारी शिखला ना सके, कोई देवता शिखला ना सके। वो है सतयुग का प्रिंस कृष्ण का बात जब उठते हैं तो सबको हमें समझाना चाहिए। उनकी महिमा है सर्वगुण संपन्न, सोलह संपन्न, संपन्न निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, संपूर्ण निरहंकारी। बाबा कहते हैं हर एक का कर्तव्य महिमा अलग अलग है, देवताओं का कर्तव्य अलग है तो भगवान का कर्तव्य अलग है। इस संसार में भी देखो, प्रेसिडेंट का कर्तव्य अलग, प्राइम मिनिस्टर का कर्तव्य अलग होता है। अभी तो तो परमात्मा तो ऊंच ते ऊंच बेहद का बाप है ना, उनका महिमा कितना होना चाहिए, वो तो कितना महान कर्तव्य आकर के संसार में करते हैं। तो इनके कर्तव्यों को भी मनुष्य ही जानेंगे, जानवर थोड़ी ही जानेंगे। परमात्मा का कर्तव्य, परमात्मा का ये जो कारोबार, ये तो हम मनुष्यों के लिए, संतानों के लिए। तो मनुष्य जब तम प्रधान बन जाते हैं तो एक दो को गाली देते हैं, गाली देते हैं, क्या क्या करते हैं। यह है ही पुरानी दुनिया कलयुग, इसको नरक, रौरव नरक कहा जाता, विशेष वर्ल्ड कहा जाता। तो सतयुग को वाइसलेस वर्ल्ड कहा जाता, पूरा एगेनिस्ट। अभी तो तम प्रधान से भरा हुआ है, पतित दुनिया है। सतयुग में एक भी पतित नहीं होगा। आत्मा इन अर्गान्स द्वारा कहती है हमको राम राज्य चाहिए, हे पतित पावन आप आकर पावन बनाओ, दुख हरता सुख करता, हमें सुख चैन का दुनिया में ले चलो, शांतिधाम सुखधाम में ले जाओ। तो ये हम बहुत बाबा को ऑफर करते हैं, बाबा को हम तो पुकारते रहते हैं। बाप समझाते हैं बच्चे दुख तो समझाते हैं, दुख सुख का खेल बना हुआ है, तो आधा समय दुख है, आधा समय तुम्हारा सुख है। तो माया माया ते हारे हार, माया ते जीते जीत, तो ये भी तुम्हें समझना चाहिए। हार लिया तो वे तुम्हें जीत पहनना चाहिए, तो जीत गया तुम्हें हार में आना चाहिए। तो जिनकी पूजा करते हैं उनके ऑक्यूपेशन को बिल्कुल ही बिल्कुल ही नहीं जानते हैं। इनको कहा जाता अंधश्रद्धा अथवा गुड़ियों की पूजा। जैसे बच्चे गुड़िया बना करके खेल पाल कर फिर तोड़ देते हैं, फिर परमात्मा नमो कहते हैं ना भक्त लोग, परंतु अर्थ तो नहीं जानते। तो गुड़ियों का खेल हुआ ना।
शिव तो है ही ऊंचे ऊंचा बाप, शिक्षक और सदगुरु। तो ब्रह्मा को भी प्रजापिता कहते हैं, उनका भी रोल है, बहुत बड़ा रोल है। प्रजा माना ही मनुष्य सृष्टि। ये दुनिया अभी तम प्रधान है, इस दुनिया को अभी सत प्रधान बनाना है, नरक है, इसको स्वर्ग बनाना है। शिव है आत्माओं का बाप, सभी को दो बाप होता है, परंतु सभी आत्माओं का बाप शिव है, तो उनको दुख हरता सुख करता कहा जाता है। ये सिद्धांतों को अपने जीवन में हमें मान करके चलना। कल्याणकारी भी कहते हैं, वो बाप है सुख, तो दुख हरता सुख करता, वो कल्याणकारी भी है। देवताओं की फिर महिमा गाते हैं, आप सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपन्न, और मंदिर में जाकर के कहते हैं हम नीच है, पापी है, छल है, कपट है, हमारा में कोई गुण नहीं, बिल्कुल तुच्छ बुद्धि है। तो देवता ही स्वच्छ बुद्धि थे, इसीलिए मनोकामना रख करके जाते हैं। तो यहाँ है सब विकारी पतित, इसीलिए गुरु करते हैं। गुरु वास्तव में कौन होता है? गुरु वो जो सद्गति करे। अपने आप को पूछना है, मैं जिसको गुरु मानते आया, क्या वो सद्गति हमें दिखा सकते हैं? ना किसी को सद्गति किया। तो गुरु किया जाता है वानप्रस्थ में। कहते हैं हम भगवान के पास जाना चाहते हैं। तो सतयुग में वानप्रस्थ तो अवस्था कहते नहीं है। सतयुग में भी साठ उम्र होगा तो इसको वानप्रस्थ नहीं कहेंगे। इस समय द्वापर कलयुग में वानप्रस्थ ये शब्द चालू है। तो वहां यह मालूम रहता कि हमको एक शरीर छोड़ दूसरा लेना है। सतयुग में बहुत आत्मा सचेतन होगा। यह मनुष्य गुरु करते हैं मुक्ति में जाने के लिए, परंतु जाता कोई भी नहीं। तो ये गुरु लोग सब भक्ति मार्ग के है ना। ये भक्ति मार्ग एक संसार है, एक विस्तार है। शास्त्रों भी सभी भक्ति मार्ग के हैं। तो यो बाप समझाते हैं। तो बाप एक ही है, वही भगवान है। मनुष्य को भगवान कैसे कह सकते हैं? यह हमारा बहुत बड़ा एक अंधश्रद्धा है, गलत फहमियां है। यह तो सभी को भगवान कहते रहते हैं। साईं बाबा भी भगवान, हम भी भगवान, तुम भी भगवान, सब में भगवान है। तो ये हमारा बहुत बड़ा एक अंधश्रद्धा है। पत्थर भीतर सब में भगवान है। तो पत्थर बुद्धि ठहरे ना, हमारा बुद्धि पत्थर हो गया, इसीलिए पत्थर में भगवान को ठोक दिया। तुम भी पहले पत्थर बुद्धि नरकवासी थे, अभी तुम हो संगम युगी। महिमा सारी संगम युग की है, है। पुरुषोत्तम मास मनाते हैं ना, भक्त लोग बहुत प्रेम से मनाते हैं, परंतु तो उसमें कोई उत्तम पुरुष बनते नहीं। कितना भी तो गंगा में जाकर नहाते हैं, कितना भी परिक्रमा लगाते हैं, कितना भी कीर्तन आदि करते हैं, तुम अभी मनुष्य से देवता कितने उत्तम पुरुष बनते हो। क्लियर बात बाबा समझाते हैं। बाप कहते बच्चे, मैं कल्पों के संगम युगी भारत को पुरुषोत्तम बनाने आया हूँ। इस समय बाबा ने आया है, ब्रह्मा तन में आकर के प्रवेश किया है। तो ये है वास्तव में पुरुषोत्तम बनने की तो सच्ची सच्ची कहानी, सच्ची सच्ची समय। तो यो भी बच्चों को समझाया, जैसे आत्मा बिंदी है वैसे परमपिता परमात्मा भी बिंदी है। कहते हैं भ्रुकुटी के बीच में चमकता है अजब सितारा, आत्मा को देखना चाहिए, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। तो ये आसमान में जैसे तो तारा को देखते हैं, ऐसे ही आत्मा को हमें रियलाइज करना है। आत्मा सूक्ष्म है ना, तो उनको बुद्धि से जाना जाता है, अंतर्चक्षु से दिखा जाता है, दिव्य नेत्रों से उसको देख सकते हैं, इन आंखों से देखा नहीं जा सकता। कितना भी कोशिश करो, दिव्य दृष्टि से देख सकते हो। तो समझो कोई तीव्र भक्ति करते हैं उनको दीदार होता है, परंतु उनसे उनसे मिला क्या, अपने आप को पूछना चाहिए। इतना दिन जो भक्ति करके गया, क्या वो स्वर्गवासी हुआ? बिल्कुल नहीं। परमात्मा कहते हैं दीदार से सद्गति तो हो नहीं सकता। तो जो भावना रखते हैं उनको दीदार हुआ, आत्मा का भावना रखते हैं आत्मा को दीदार हुआ, कोई कृष्ण को भावना रखते हैं कृष्ण को साक्षात्कार हुआ। तो इससे कोई सद्गति को प्राप्त नहीं कर सकते। सद्गति दाता, दुख हर्ता, सुख करता तो एक ही बाप है। इस समय आकर के हमें नॉलेज देते हैं, स्पिरिचुअल नॉलेज। ये दुनिया ही भिखारी है, साक्षात्कार से कोई स्वर्ग में थोड़ी ही जाते हैं। शिव की भक्ति की दीदार हुआ, फिर क्या हुआ? वापिस तो बाप बिगर कोई ले नहीं जा सकते ना। तो यह है बना बनाया ड्रामा। कहते हैं बने बनाए बन रही, नया कुछ बनना नहीं, परंतु अर्थ जरा भी नहीं जानते। ये तोते मिसल कहते रहते हैं, कोई गीत गाते, कोई कविता लिखते हैं, कितना कुछ करते हैं। आत्मा का भी ज्ञान नहीं है, परमात्मा का भी ज्ञान नहीं। वो तो कहते हैं हर एक आत्मा चौरासी लाख जन्म लेती है। कितना इम्पॉसिबल बात बाबा कहते हैं। तो बाबा कहते हैं हम्म, ये तो तो ये तो तुम्हें तो अगर जीवन को तुम समाधान करना चाहते हो तो ये सूत्रों से तुम्हें ये जीवन समाधान नहीं मिलेगा। तो उसमें एक मनुष्य जन्म दुर्लभ होता है, कहते हैं चौरासी लाख जन्म होता है, भिन्न भिन्न जोनियों में एक जन्म मनुष्य का होता है, परंतु ऐसी कोई बात है ही नहीं। परमात्मा बिल्कुल इनकार कर दिया, बच्चों तुम्हें जो जो सूत्र लेकर के चल रहे हो वो गलत सूत्र है। मनुष्य का तो बड़ा पार्ट चलता है, मनुष्य ही स्वर्गवासी और मनुष्य ही नरकवासी बनते हैं। भारत ही सबसे ऊंचा खंड था, लक्ष्मी नारायण का राज्य था, तो वह तो बहुत थोड़े मनुष्य थे। एक धर्म एक मत थी, एक भाषा एक राज्य था। भारत सारे विश्व का मालिक था और कोई धर्म नहीं था। बच्चे यह है पराई, तो यह कौन पढ़ाता है? भगवान वाचो कि मैं तुमको इस राज्य द्वारा राजाओं का राजाओं का भी राजा बनाता हूँ, महाराजा महारानी बनाता हूँ। भगवान ने तो किसको किसको गीता सुनाई? गीता से फिर क्या हुआ? तो यह किसको मालूम नहीं। गीता के बाद है महाभारत।
तो गीता में है राजयोग, गीता में राजयोग है। भगवान वाचो मामे कम याद करो तो तुम्हारे पाप भस्म होंगे। ये तुम्हारे लिए गीता को हो, महाभारत को हो। तो बाबा समझाते हैं, अभी तुम गीता सुन रहे हो, तुम सच्च बन रहे हो, तो महाभारत तो ये अगले समय में होगा। कितना गोला बारूद बनाया है, कितना एटम्स बम बनाया है, तो ये तो ये धरती पर इस्तेमाल होगा ना। मन मना भव का अर्थ ही यह है कि बाप कहते हैं तुम जो सूर्यवंशी पूज्य थे तो वो फिर पुजारी चंद्रवंशी बन गए हो। विराट रूप का अर्थ भी तुम बच्चे ही जानते हो। विराट रूप में जो दिखाते हैं उसमें ब्राह्मणों को गुम कर दिया, परमात्मा को गुम कर दिया, तो ब्राह्मणों तो बहुत गाए जाते हैं। प्रजापिता ब्रह्मा की संतान है ना, तो बाप ब्रह्मा द्वारा ही रचना रचते हैं, एडाप्ट करते हैं। तो अब तुम हो ऊंचा ब्राह्मण, ऊंचा ब्राह्मण अपने को गुड फील करो। तुमको रचने वाला है ऊंचते ऊंच भगवान, जो सबका बाप है, तो ब्रह्मा का भी वो बाप है, सारी रचना का वो बाप है, सारी संसार का वो बाप है। रचयिता, रचना हो गई सब ब्रदर्स तुम्हारा, तो ब्रदर से तो तुम्हें कोई प्रॉपर्टी नहीं मिलने वाला। वर्षा बाप से ही मिलता है, न कि भाई भाई से। शिव जयंती भी मनाई जाती है। आज से पांच हजार वर्ष पहले ब्रह्मा तन में शिव बाबा आया था, देवी देवता धर्म स्थापन किया था। तो ब्राह्मण ही राजयोग सीखे थे, तो वो तुम अब सीख रहे हो। बाबा ने तो बिल्कुल क्लियर बात हमें कहानी जैसा बताते हैं, रोज कहानी हमें सुनाते हैं, फिर भी माया हमें भुला देते हैं। भारत पहले शिवालय था, शिव बाबा ने तो स्वर्ग रचा और भारतवासी ही स्वर्ग में राज्य करते थे। अब वो राज्य तो अब कहाँ राज्य करते हैं? अब पतित दुनिया तो नरक है, तो ये कोई समझते नहीं। तो इस समय हम नरकवासी हैं, कहते हैं फलाना मरा तो स्वर्गवासी हुआ, तो अपने को नरकवासी समझना चाहिए ना। तो अगर आप कहो तो बिल्कुल गुस्से में आ जाएंगे। बाबा कहते बच्चे तो मैंने तुम बच्चों को स्वर्गवासी बनाया था, जिसको पांच हजार वर्ष हुए। पहले तुम बहुत शाहूकार थे, सारे विश्व के मालिक थे, तो ऐसा जरूर गॉड नहीं तो बनाया होगा तुम्हें। भगवान वाचो मैं तुमको तो राजाओं का राजा बनाता हूँ, जरूर राजा भी बनेंगे तो प्रजा भी बनेंगे। तो ये जो बाबा हमें ये जो शिक्षा दिया, शिक्षा जो अच्छा रीति लेंगे तो वो महाराजा बनेंगे, जो नहीं लेंगे कम लेंगे तो प्रजा बनेंगे, छोटा पद मिलेगा। आधा कल्प है दिन स्वर्ग, आधा कल्प है रात नरक।
तो अब ब्रह्मा तो एक बार आएगा ना, तो बाप है सबकी रूहानी पंडा, तो वो सभी को वापस ले जाते हैं, वहां से फिर मृत्यु लोक में नहीं आएंगे। ये भी बाबा ने क्लियर बता दिया। दुनिया में तीर्थ बहुत करते हैं और बाबा जो तीर्थों में हमें ले जाता है, तो बाबा कहते याद की यात्रा में रहो तो अंतिम समय में मैं तुमको ले जाऊंगा और तुम्हारा जन्म होगा सत्ययुग में। अंधों की लाठी एक बाप ही है। बाप समझाते हैं बच्चे इस रावण राज्यों का विनाश होना है, तो यह वही महाभारत लड़ाई, मनुष्य को, मनुष्य तो कुछ भी नहीं समझते हैं, तो अगले समय क्या होने वाला है। भारतवासी आप ही पूज्यो, आप ही पुजारी बनते हैं। सीढ़ी उतरते उतरते वाम मार्ग में चले जाते हैं तो पुजारी बन जाते हैं द्वापर से। पहले हम सब पूज्य सूर्यवंशी थे, फिर दो कोला कम हो गई तो चंद्रवंशी हुई, फिर उतरते उतरते पुजारी पुजारी बने हैं। बाबा कहते ये हमारे जीवन का कहानी है, चौरासी जन्मों का कहानी। पहले पहले पूजा होती है शिव की, तो उसको अव्यभिचारी पूजा कहा जाता। तो अब बाबा कहते हैं एक निराकार बाप को याद करो, कोई भी देहधारी को याद नहीं करना। ये ब्राह्मण जीवन में हमें कोई आकारी रूप को याद नहीं करना, निराकारी बाबा को, बिंदु बाबा को याद करना। तो यही, इससे ही हमें मुक्ति, जीवन मुक्ति मिलेगा। इसको ही सच्चा सच्चा राजयोग कहते हैं। तो भगवान को बुलाते भी है ना, हे पतित पावन आकर हमको पावन बनाओ, तो मेरे बिगर और कोई कैसे पावन बना सकते हैं। सिरे में दिखाया है ना कि कलयुग के अंत में क्या है, पांच तत्वों की भक्ति करते हैं, साधु सन्यासी ब्रह्मों की साधना करते हैं। स्वर्ग में यह कोई बात होती ही नहीं। यह सारा ड्रामा भारत पर ही बना हुआ है। चौरासी जन्म लेंगे तो यहाँ भक्ति मार्ग की कोई दंत कथाई वहावंत नहीं रहेगा सतयुग में। सतयुग में भक्ति का कोई तो जरूरत भी नहीं होगा। ये तो तुम्हारा पढ़ाई, पढ़ाई का प्रारब्ध मिलेगा सतयुग में। यहाँ तो यह शिक्षा मिलती है, एक बाप को याद करो, ब्रह्मा विष्णु शंकर को भी याद नहीं करना, कोई भी देहधारी को याद नहीं करना। तुम बच्चे भी कहते हो हमारा तो एक शिव बाबा दूसरा ना कोई। बाप भी कहते बच्चे गृहस्थ व्यवहार में रहते क्या करो, कमल फूल समान पवित्र बनो। सतयुग में तो, तो कोई भी याद नहीं, याद नहीं कर, करेंगे। बाप कहते हैं हमारा पार्ट ही संगम पर है, बाकी युगे युगे अक्षर रॉन्ग लिख दिया है। शास्त्रवादियों ने, शास्त्रकार ने ये रॉन्ग बात लिख दिया है। इस कल्याणकारी पुरुषोत्तम युग का किसको भी पता नहीं। पहली मुख्य बात है बाप को जानना, एक्यूरेट बाप जो है जैसा है, बिंदु बाप को हमें जानना है। तो जैसे मैं आत्मा हूं ऐसा ही परमात्मा है, नहीं तो बाप से वर्षा कैसे लेंगे। बाप को हमें राजी करना है।
बाप तो हा? हमारा जो बाप कहते हैं वो बात अगर हम मान लेते हैं तो बाप तो राजी ऑटोमेटिक हो जाता। तो रचना से वर्षा मिल नहीं सकता जो हम इतना दिन करते आया है। बाबा ने तो ब्रह्मा द्वारा एडॉप्ट किया है, हम बच्चों को गोद में लिया, ब्रह्मा कुमार कुमारी बनाया। मनुष्य ये नहीं जानते कि इतनी बड़ी प्रजा कैसे पैदा की होगी, तो मनुष्य को धंधा लगता है, तो ये मुरझा जाता है। प्रजापिता है ना, सरस्वती माँ है या बेटी, सरस्वती को क्या कहेंगे, तो ये भी किसको पता नहीं है। तो माँ तो तुम्हारी गुप्त है, शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा तुमको एडॉप्ट करते हैं। अब तुम हो राज ऋषि। ऋषि अक्षर पवित्रता की निशानी है। सन्यासी है हर योगी, तो वो राजयोग शिकला ना सके। गीता भी जो सुनाते हैं वो भक्ति मार्ग की ही है। तो अभी तो तुम्हें बाबा ज्ञान मार्ग में चलाते हैं। बाबा भगवानु बाचो ब्रह्मा मुख से तुम्हें सच्चा गीता सुनाते हैं। कितनी गीताएं बना दिया है संसार में। देखो बाबा कहते बच्चे, मैं संस्कृत में तो नहीं पढ़ाता हूँ, न श्लोक आदि की बात है। तुमको राजयोग आकर्षित लाता हो, जिस राजयोग से तुम पावन बन पावन दुनिया का मालिक बन जाते हो। कितना तुम्हारा भाग्य सुप्रसन्न हो जाता है। मैं आया हूँ तुम्हारा ये भाग्य को जगाने के लिए। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार एक नंबर, कभी किसी भी देहधारी को याद नहीं करना। बाबा हमें तो विशेष बात समझाते हैं, मेरा तो एक शिव बाबा दूसरा ना कोई, यह पाठ पक्का करना, यह है हमारा पहला धारणा। दूसरा धारणा है, बाप समान रूहानी पांडा बनकर सबको घर का रास्ता बताना है। हमारा तो परमधाम, हमारा तो ये परमानेंट एड्रेस है। अंधों की लाठी बनना है। आज दुनिया में सब फंस गया है और दुनिया में गुरु करते हुए निश्चिंत होकर के बैठे हुए हैं। हमें तो घर ले जाने वाला हमारा गुरु है, तो ये थोड़ी ही हो सकता। वरदान है सदा बिजी रहने की विधि द्वारा बिजी रहो, मन को बिजी रखो। बिजी विधि द्वारा व्यर्थ संकल्पों की कंप्लेन को समाप्त करने वाले, तो संपूर्ण कर्मातीत भव, संपूर्ण कर्मातीत भव का वरदान बाबा ने हमको देते हैं।
इसका अर्थ है संपूर्ण कर्मातीत बनने में व्यर्थ संकल्पों की तूफान ही विघ्न डालते हैं। तो इस व्यर्थ संकल्पों की कंप्लेन को समाप्त करने के लिए अपने मन को हर समय बिजी रखो। समय की बुकिंग करने का तरीका सीखो। सारे दिन में मन को कहाँ कहाँ बिजी रखना है यह प्रोग्राम बनाओ। रोज अपने मन को चार बातों में बिजी कर दो। एक, बाबा से हमें मिलन करना, बाबा से रूरिहान करना, रूरिहान करना, तो ये पहला। दूसरा नंबर तो सर्विस करना, बाबा का जो ज्ञान मिलता है वो ज्ञान हमें दूसरों को सुनाना। तीसरा है मगन, तो और चौथा है लगन। तो इसमें समय सफल हो जाएगा और व्यर्थों की कंप्लेन खत्म हो जाएगी। ये सुंदर विधि बाबा बताते हैं। तो स्लोगन है, सफलता को परमात्मा वार्तराइट समझने वाले ही सदा प्रसन्न चित्त रह सकती है। कोई भी सफलता हुआ तो ये परमात्मा का वार्त राइट है। बाबा हमें ये जन्म सिद्ध अधिकार देते हैं सफलता। तो ये अपना कृतित्व नहीं दिखाओ, ये परमात्मा को thanks करो, वो सदा प्रसन्न चित्त रह सकते हैं। आज का समान है, मैं राजयोगी आत्मा हूँ। बहुत बहुत हमें फील करना है। अच्छा, om shanti.